दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे ipl 2025 की। 2025 के ipl में 10 टीम में भाग लेगी। चलिए जानते हैं रिटेंशन प्लेयर कौन कितने में बिका है। दोस्तों, बात करते हैं सनराइजर्स हैदराबाद। हैदराबाद ने हेनरिक क्लासेन को 23 करोड़ दिया है अपनी टीम में रिटेन रहने के लिए। इसके बाद पेट कॉमन्स को 18 करोड़ दिया है अपनी टीम में रिटेन रहने के लिए। अभिषेक शर्मा को 14 करोड़ और ट्रेविस हेड को 14 करोड़ दिए हैं। इसके साथ नितेश कुमार रेड्डी को भी 6 करोड़ देकर अपनी टीम में रोक कर रखा है। सनराइजर्स हैदराबाद ने कुल 75 करोड़ खर्च किए हैं। अभी इनके वॉलेट में 45 करोड़ खर्च करने को बचे हैं, जो मेगा ऑक्शन में स्पेंड करेगा। चलिए अब बात करते हैं मुंबई इंडियंस की। मुंबई इंडियंस ने सबसे ज्यादा पैसे जसप्रीत बुमराह को 18 करोड़ देकर टीम में रिटेन किया। उसके बाद हार्दिक पंड्या और सूर्या कुमार 16 करोड़ 35 लाख में अपने टीम में रखा है। रोहित शर्मा को 16 करोड़ 3 लाख में टीम में रिटेन किया है। इसके साथ तिलक वर्मा को 8 करोड़ देकर मुंबई इंडियंस में रखा है। मुंबई इंडियंस ने रिटेन प्लेयर पर कुल 75 करोड़ खर्च किए हैं। अभी मुंबई के वॉलेट में 45 करोड़ बचे हैं। दोस्तों, अब बात करते हैं चेन्नई सुपर किंग की। चेन्नई ने ऋतुराज गायकवाड़ और रविंद्र जडेजा को 18-18 करोड़ देकर टीम में रिटेन रखा है। इसके साथ पथिराना 13 करोड़, शिवम दुबे 12 करोड़ और कैप्टन एम एस धोनी को 4 करोड़ देकर टीम में रिटेन किया है। चेन्नई सुपर किंग ने 65 करोड़ खर्च किए हैं और अभी इनके पर्स में 55 करोड़ खर्च करने को है। अब बात करते हैं आरसीबी यानी रॉयल चैलेंजर बेंगलुरु की। आरसीबी ने विराट कोहली को 21 करोड़ देकर रिटेन किया है। इसके साथ रजत पाटीदार को 11 करोड़ दिया है। आरसीबी ने यश दयाल को 5 करोड़ में टीम में रखा है। आरसीबी ने 37 करोड़ खर्च किया है। रिटेंशन प्लेयर्स पर अभी भी आरसीबी के वॉलेट में 83 करोड़ बचा है। आरसीबी टीम के कप्तान इस बार विराट कोहली होंगे। कोलकाता नाइट राइडर ने 6 प्लेयर्स को रिटेन किया है, जिसमें रिंकू सिंह को 13 करोड़ दिए हैं। इसके साथ वरुण चक्रवर्ती को 12 करोड़, सुनील नारायण को 12 करोड़ और आंद्रे रसल को 12 करोड़ देकर टीम में रखा है। इसके साथ केकेआर ने हर्षित राणा को 4 करोड़ और रमनदीप सिंह को 4 करोड़ दिया है। केकेआर ने कुल 57 करोड़ खर्च किया है। अभी केकेआर के वॉलेट में 51 करोड़ स्पेंड करने को है। दोस्तों, अब बात करते हैं गुजरात टाइटंस की। गुजरात ने सबसे ज़्यादा पैसे राशिद खान को 18 करोड़ देकर रिटेन किया है। इसके बाद शुभमन गिल को 16 करोड़ 5 लाख और साई सुदर्शन को 8 करोड़ 5 लाख दिए हैं। इसके साथ राहुल तेवतिया 4 करोड़ और शाहरुख खान 4 करोड़ देकर रिटेन किया है। गुजरात टाइटंस ने कुल 51 करोड़ खर्च किया है और अभी वॉलेट में 69 करोड़ स्पेंड करने को है।
लखनऊ सुपर जेंट्स ने निकोलस पुराण को 21 करोड़ और रवि बिश्नोई को 11 करोड़ और मयंक यादव को 11 करोड़ में टीम में रखा है। इसके साथ मोहसिन खान को 4 करोड़ और आयुष बदोनी 4 करोड़ में रिटेन किया है। लखनऊ सुपर जेंट्स ने इक्यावन करोड़ स्पेंड किए हैं। अभी वॉलेट में उनहत्तर करोड़ बचे हैं। दिल्ली कैपिटल ने अक्षर पटेल को 16 करोड़ 5 लाख और कुलदीप यादव को 13 करोड़ 25 लाख दिए हैं। इसके साथ ट्रिस्टन स्टब्स को 10 करोड़ और अभिषेक पोरेल को 4 करोड़ देकर रिटेन किया है। दिल्ली कैपिटल ने कुल 43 करोड़ 75 लाख खर्च किया है। अभी भी वॉलेट में तिहत्तर करोड़ खर्च करने को है। पंजाब सुपर किंग ने रिटेन प्लेयर्स पर सबसे कम खर्च किया है। पंजाब ने शशांक सिंह को पाँच करोड़ पाँच लाख और प्रभ सिमरान सिंह को चार करोड़ में रिटेन किया है। पंजाब ने सबसे कम नौ करोड़ पाँच लाख खर्च किए हैं। पंजाब के वॉलेट में अभी 110 करोड़ पाँच लाख का अमाउंट बचा है। इस बार पंजाब ipl की टीम में बड़ा बदलाव कर सकती है। दोस्तों, राजस्थान रॉयल्स ने संजू सैमसन 18 करोड़ और जसपाल को 18 करोड़ देकर टीम में बनाए रखा है। इसके अलावा रियान पराग को 14 करोड़ और ध्रुव जुरेल को भी 14 करोड़ में रिटेन किया है। सिमरन हेटम्यार को 11 करोड़ और संदीप शर्मा को 4 करोड़ देकर टीम में रखा है। ipl 2025 में सबसे ज्यादा रिटेंशन प्लेयर ऋषभ पंत 27 करोड़ में रहे हैं। इसके बाद दूसरे नंबर पर श्रेयस अय्यर 26 करोड़ में रिटेन किए गए हैं। फाइनली आपके लिए क्वेश्चन है, ipl 2024 का खिताब किस टीम ने जीता था? कमेंट में जरूर बताएगा।